अंतर जनपदी अपराधी पुलिस मुठ भेड में गिरफतार जनपद सितापूर के थाना हर गाओं के एक शेत्र में क्राइम रांच हुआ थाना हर गाओं के सेयुक्त पुलिस टीम द्वारा 25,000 रुपे के इनामिया शातिर अंतर जनपदी अपराधी मुस्लिम खान पुत्र जाविर निवासी रंगीला नगर फाना कोटवारी सदर जनपद खीरी की पुलिस मुठ भेड में गिरफतारी के संबन में पुलिस अदिक्षक सितापूर चक्रेश मिश्र द्वारापूर जानकारी दी गई है समधा था संजीय कुमार के खास हुआ सितापूर के थाना हर गाओं के अंतरगत एक अपराधी जिसके ऊपर 25 या Рुपए का इनाम पूर उसे घोषित था इसके साथ पुलिस टीम की जिसमें थाना हर गाओं की पुलिस ऑ एसो जी टीम शामिल है इनकी मुद्फैल हुई इसपराधी का नाम मुसलिम खान है ये रंगीला नगर थाना खीरी जनपत लखिनपूर खीरी का रहने वाला है इस अपरादी के दौरा लगातार चोरी की घटनाओं को कारित किया जा रहा था ये जनपत सीतापूर में चोरी की विभने घटनाओं में पूर से वांचित चल रहा था उसी के क्रम में आज जब इसको यहां पर चेकिंग के दौरान रूका गया तो इसके दौरा पुलिश टीम पर फाइरिंग की गई जबावी फाइरिंग में इसके पैर में गोली लगी है इसको इलाज के लिए एस्पिताल भीजा गया है जहां इसका इलाज चल रहा है हमारे भी एक पुलिस दिरीक शक के पास में एक गोली लगी है उनके जो जो उनका बॉडी प्रोटेक्टर है उसमें गोली लगी है लेकिन उनकी हालत सही है उनको कोई खत्रा नहीं है पुलिस टीम के दौरा इसके अन्य साथियों की गृफ्तारी का प्रयास किया जा रहा है इसके पास से चोरी की एक मोटर साइकल बरामद हुई है साथ में एक अवैट सस्त्र कुछ जिंदा कार्तूस तथा कुछ दगे हुए कार्तूस बरामद हुए है पुलिस के दौरा इसका अपरादी के तियाज जब चेक किया गया तो इसके विरुद्ध पहले से लगवक 13 मुकदमे कायम है जो विभिन्य जन्पदों के हैं यह अंतर जन्पदी अपरादी है इसके विरुद्ध इसको जेल भेजकर वैधाने कारवाई की जा रही है आगे भी जन्पद सीतापुर में पुलिस के दौरा इसे अपरादीयों के विरुद्ध कारवाई की जाती रही है